Hello students, welcome to the channel entrance exam guide. So friends, आज हम इस टूडियो में बात करने वाले हैं WWE 2021 के बारे में आज हम इस टूडियो में UUE 2021 के बारे में हर एक डीटेल इंफॉर्मेशन डिसकस करेंगे लाइक उसका एप्लिकेशन किस तरह से भर सकते उसका एड्मिकर किस तरह से डाउनलोड किया जा सकता है साथ यसाथ WWE 2021 का सिलेवर्स क्या है एक्जाम पेटन क्या एलिजबिक क्रैक्टिरिया क्या है कौन को न इस एक्जाम के लिए अपलाए कर सकता हर एक चिसफुल डीटेल में जाने हैं आज हम इस वीडियो में आपको नूटिफाय करते हैं तो चल्डे अब हम शुरू करते हैं WWE 2021 के बारे में आप डीटेल में जानना तो उसके लिए सबसे पहले आपको अपने किसी भी ब्राउजर पर गूगल डॉट कम उपन करते ही आपको वहाँ पर सर्च करना है WWE 2021 और उसके बाद आगे आप लोगों को लिखना होगा ctt.co.n अब आप लोगों का ctt.co.n लिखना बहुत है जरूरी गाईज क्योंकि यह किसी एक्स्क्लूजिव एफसाइट है जहां पर आपको WWE 2021 की जानने को मिल जागी उसके साथ साथ यह website जो डबल यू डबल यू की ऑफिचल एफसाइट की साथ डेली बेसे पर एगुलर्ली अपडेट भी होती रहती है का फौल फौक में आप्र बता दिया गया उत्रान चल्ट उन्यूर्सिटी ऑंक्तेम साइट द गड़नेश जाता है इस एक्जां का मेंन मकसथ जो languages की अनप सकता हैं चाहिए उत्तरांचल उनियोसिती में उसके लिए रुटरांचल उनियू leadingूरी के बारे मिल जाते हो खुए आर्क्या के लिए उन्छ आपकार संञट जा और गों वहां नियूद को ВОक्री के इन्जीनिया अपकूर्ब यूजी और टीजी के पर पर बादेक करें जाते हैं और अप्राइजिक बढ़ी उत्राइज़ चल्ट उनिवेसिटी खुद एक्जाम करवा जाता है एक्जाम मोड जो आपको तीन खंचे दियांगे तीन खंचे में आपको अपना पुरा पेपर जाएगा और लास्ट आपको यहाँ पर जो ऑफिशल एपसाइट दे दी गई है अब नेक्स आप आगे देख सकते हैं आपर इक्जाम जो बता दिए गया जरुएया हैं तो इसका अप्लिकिशन परमर में यह दवारा यहाँ पर आपके अब नेक्स बात करेंगा हम application form और application fee की जो डबली डबली के application form में बहुत यह इंपोर्टन डोक्यूमेंट है और उतनी ही जादी साउधानी अलटरस रखने की ज़रूरत है आप लोगों को application form के process में क्योंकि अगर आप application form बहते हैं कोई भी गलती करते हैं कोई भी mistake करते हैं अगर आप बढ़ते हैं आपका application form जाले लिए reject होजेगा आप application form जब accept नहीं होगा एक और जो सबसे बड़े इस्टूजन से करते हैं application form के बहते हैं उसके बाद उन से जो education qualification की रिकार्ड़ी बनने जा जाते हैं तो वह भी बहते हैं थार्ड स्टेप में उन से कहा जाते हैं कि document photograph signature scan करके upload करना है लेकि उन्हीं नहीं बता थे कि किस size और किस वार्म में document photograph signature की जो scan करके upload करना है तो किसी भी size और किसी भी फॉर्म में upload कर देते हैं जैसे हम आप लोगों को बताएंगा किस तरह से document signature photograph को जो scan कर सकते हैं कितने के बीस में से कौन से फॉर्म में upload करना है हर एक इस वीडियो में बता दी जाए अब नेक्स हम बात करेंगे application fee की तो टोगल 1200 रूपीस है आप application fee directly भर सकते है offline mode में अब next हम बात करेंगे eligibility criteria के बारे में so guys यहाँ पर आप देख सकते है eligibility criteria जो बहुत अदे important है क्योंकि अगर आप इस exam के लिए apply करना चाहते तो सबसे पहले आपको इसके eligibility criteria को satisfy करना होगा अगर इसके eligibility criteria को नहीं कर पाते तो आप इस exam के लिए apply नहीं कर सकते हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं आप जिस भी course के लिए apply करना चाहते है उस course के हिसाब आप अपना eligibility criteria चेक आउट कर सकते हैं like btech, bsc, bfarm, bcom, bba, lb, bca के लिए eligibility criteria है वह सबसे basic है कि आप 12 पास रहने चाहिए उसी के साथ साथ आपके पास जो subject 12 में फीजिक, chemistry, mathematics, biology, compulsory subjects रहने चाहिए आपके जो marks है, total 45% marks आने चाहिए minimum और आपकी जो age है, वह age आपकी 17 years से जादी रहनी चाहिए जब आपके इस course के लिए admission ले रहे होंगे तभी तो इसी तरह से हर course के लिए अलग-अलग eligibility criteria है तो आप description में link के द्वारा जो अपनी full detail eligibility criteria है आने से check out कर सकते हैं exam pattern की बात की जाए तो आइस आप लेगों को total 2 घंती दिये जाएंगे, दो घंती में आप लेगों को जो पूरा paper अपना complete करना होगा, type of questions यानि के आपको multiple questions दिये जाएंगे, एक question के total 4 options होगे, उसमें से जो भी option आपको सही लेग, आपको simply उस पर click करना होगा, total आपको 100 questions जवाब देने होगे, और हर एक question पर आपको जो एक marks दिया जाएंगे, अगर एक question का answer देते तो आपको जो marks दे दिये जाएंगे, नेक्स यहाँ पर आपको physics, chemistry, English, mathematics, biology में से subjects भी आपर दे दिये गए, अब नेक्स यहाँ पर आप लोगों को course के हिसाब से subject और उसके question distribution दे जानने को मिल जाएगा, और इक लिएक बीटेक, BST, BVA, MBA, BCOM, HONS, BFARM, आप इसके लिंक के दोर आप यहाँ पर आकर चेक आउट कर सकते हैं, कौन से subject में कितने questions पूछे जाने आगे, अब syllabus की बात की जाए तो आप एम आपको discussion में एक link दे दूँगा, जहाँ पर एक को इसके हिसाब से अलग-अलग, particularly course के regarding जो आपको syllabus मिल जाएगा, और course में अंदर भी जितने subjects है, subject के हिसाब से syllabus और consequence important topic का हर एक चीज आपको डीटेल में उस वीडियो में, description में जो link के जानने को मिल जाएगी, अब बात करेंगा, admit card के बारे में, so guys, इसका admit card बहुत है important document ही, without admit card आप लोगो कुछे exam देने नहीं दिया जाएगा, इसलिए आप लोगो कुछे admit card अच्छी तर से download करके उसके तीन से चांप प्रिंटार निकाल के अपने पास समाल के रखने होंगे, और एक और जो सबसे बड़ी, जो सबसे बड़ा issue face और इसका admit card के regarding वो यह है, तो उन प्रिंट के माद हम से update कर देंगे, notify कर देंगे, कि admit card रिलीज हो चुका है, उसे के साथ आपको वीडियो में यह भी बता देजाएगा, किस तरह से आप अपना admit card आसानी से download कर सकते है, अब बात की जाएगा, result के लिए भी same चीज़ होती है, result declared होते है, आप लोगों को हम ब आप लोगों को कुछ डाउट नहीं होगा, अगर फिर भी आप लोगों को कुछ डाउट हो, आप लोगों मुझे comment section में बोल सकते है, मैं जरूरा आप लोगों की मदद करने के पूरी-पूरी कोशिश होरूँगा, और अगर आप लोगों को यह अच्छा लगा, इस वीडि झाल